Hello students, welcome to our channel. आज हम बात करेंगे exercise 1.1 of class 10। This is the question number 2। आज हम इस वीडियो में आपके साथ क्वेश्चन नंबर 2 है वो डिस्कस करेंगे, किस तरीके से इसको सॉल्व करना है और क्या इजी पैटर्न है इसका। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अदरवाइज़ आपने नहीं किया है तो। और हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर ज़रूर करना, जैसे कि और स्टूडेंट तक ये वीडियो ज़रूर पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे जिन स्टूडेंट को इस वीडियो की बहुत नीड है। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। Question says, show that any positive odd integer is of the form 6q plus 1 or 6q plus 3 or 6q plus 5 where q is some integer. यहाँ पे हमें शो करना है पॉजिटिव ऑड इंटीजर और बाय इस फॉर्म के साथ हमें ये जो है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम का यूज़ करके इसको हमें शो करना है पॉजिटिव इंटीजर। और यहाँ पे बोला है वेयर क्यू है हमारा सम इंटीजर है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं। यहाँ पे हमें लेट करना है, लेट ए हमने मान लिया है any, any positive integer, any positive integer हमने मान लिया है इसको ए को। ओके, और बी को हम मान लेते हैं हमारा इक्वल है ये 6। अभी ये जो 6 है हमने मान लिया बी है ये। ओके, क्यू हमारा एनी इंटीजर है, वो आपने बता, अभी हमने बताया ही आपको, ठीक है। सम इंटीजर हमारा क्यू है। अब हमने इसका यूज़ किया है बाय यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम। आपको पता होगा यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम होता क्या है, ये आपको पता ही होगा। हमने लास्ट वीडियो में आपको आ, बताया था कि यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम होता क्या है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे हमने ये लिख दिया है कि ये हमने यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम के थ्रू करना है। तो यहाँ पे यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम है A equal B Q plus R. ये हमारा यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम है। यहाँ पे इसका फॉर्मूला का यूज़ करते हुए हमें इसको सॉल्व करना है। तो हम अभी पुट कर लेते हैं ये जो हमारी पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि पॉजिटिव पॉसिबल वैल्यूज़ हमारी क्या है। यहाँ पे पॉसिबल वैल्यूज़ हैं। अब हमने आर माना है हमारा, हमने यहाँ पे पहले बता दिया है बी हमारा है 6, आर हमारा इक्वल 0 मान लेते हैं। यहाँ पे हम आर को मानेंगे 0 क्योंकि बी से कम अब हमारा मतलब बी हमारा है 6, ठीक है। तो अब हमें बताना बी से कम वाले डिजिट कौन कौन से हैं, कौन कौन से नंबर बी से कम है। Possible value of R, R के लिए हमने क्या वैल्यूज पुट कर ली, आर है हमारा 0 और बी की बी से जो कम नंबर्स हैं, छः से जो हमारा मतलब यहाँ पे है 6 से कम है, बी है हमारा 6, 6 से कम है 1 2 3 4 एंड 5। तो ये सिक्स से, सिक्स के बिफोर आती है डिजिट, 6 से पहले आती है और कम है, ये 6 से छोटी है ये डिजिट्स, ठीक है। और अब हमने when are है हमारा जो, उसकी हमने वैल्यू पुट कर ली है, आर की वैल्यू है when R equal 0, therefore A equal six Q plus आर। ओके, ये हमने ये पुट कर लिया है। और अब हमारा बी हमारा है सिक्स, यानी यहाँ, यहाँ हो जाएगा सिक्स, ठीक है, ये सिक्स हो जाएगा। और अब हमारा आर क्या है, हमारा आर है हमारा ज़ीरो, ये याद रखना है आपको, ये रफली है हमारा। अब हम ये हमारा पैटर्न हो गया six Q plus zero, R हमारा था ज़ीरो और सिक्स हमारा है बी, बी को हमने मा-, मान लिया है सिक्स और आर है हमारा ज़ीरो, तो सिक्स क्यू प्लस ज़ीरो यहाँ पे ये हमारा हो गया, यहाँ पे हो गया। अब यहाँ मान लेते हैं ज़ीरो और ए इक्वल सिक्स क्यू, ठीक है। अब सिक्स क्यू हमने मान लिया, यहाँ पे बी को सिक्स है और क्यू एज इट इज़ हमारा क्वेश्चन आ जाएगा। अब ये हमारा होगा इवन नंबर, सिक्स हमारा क्या है, इवन नंबर होगा। हमेशा जो भी है, आ, पूरा यानी, आ, जो टेबल होता है, जैसे सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे ये जो सिक्स का टेबल है कंटिन्यूस चलता रहेगा, ये स्टॉप नहीं होएगा, यहाँ पे कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा, ठीक है। तो ये क्या होगा हमारा इवन नंबर, तो ये इवन नंबर्स होते हैं। और अब हम आपको बता देते हैं कि इवन और ओड यहाँ पे कौन कौन सी डिजिट्स करेंगे। यहाँ पे हमें शो करना है कि ओड पॉजिटिव नंबर कौन सा है, ठीक है, ओड पॉजिटिव इंटीजर कौन सा है ये हमें बताना है। तो हमने पुट कर लिया R equal one, it's mean A equal six Q plus one. तो ये हमारा कौन सी डिजिट हो गई, अगर हम सिक्स में प्लस वन कर देते हैं तो ये हो जाएगा सेवन, और सेवन हमारा हमेशा होता है ओड नंबर, तो यहाँ पे आ जाएगा ओ डबल डी यानी ओड, और आर इक्वल टू। अब आर की वैल्यू यानी ज़ीरो के साथ हमने वैल्यू पुट कर ली टू, आर इक्वल टू यानी हम सिक्स में आर सिक्स में टू को प्लस करेंगे, six equal plus two equal, यहाँ पे सिक्स में अगर हम टू प्लस कर देते हैं तो ये हो जाएगा एट, तो एट हमेशा जो होता है इवन नंबर होता है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा even number. And R equal three, by the way हम अगर ये लेते हैं थ्री नंबर जो हमारे को क्वेश्चन में भी दिया है, तो यहाँ पे अगर हम थ्री को प्लस करते हैं six six Q plus three, यहाँ पे सिक्स क्यू हमारा क्या हो जाएगा ओड नंबर, यानी सिक्स और प्लस करेंगे थ्री, तो यहाँ पे six plus three equal nine, nine हमेशा ओड नंबर होता है। और एंड हम बात करते हैं फोर की बात, आर की वैल्यू हमने पुट कर ली four, A equal six Q plus four, यहाँ पे फोर हम प्लस करते हैं, सिक्स प्लस फोर इक्वल यहाँ पे हो जाएगा टेन, तो टेन हमेशा ही इवन नंबर होता है, ठीक है, क्योंकि वहाँ कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। <clears throat> नेक्स्ट की बात करते हैं हम, नेक्स्ट है आर, आर की वैल्यू हमने पुट कर ली four, sorry five, five put कर ली, A equal six Q plus five equal, अभी सिक्स में प्लस करेंगे फाइव इक्वल हमारा हो जाएगा इलेवन, तो इलेवन हमेशा ओड नंबर होता है, ठीक है। यहाँ पे इलेवन होगा हमारा ओड नंबर। एंड अब हमने यहाँ पे कुछ यहाँ पे मतलब बताना था, शो करना था, ये हमने शो कर दिया है। अब इसके बारे में हम लिख देंगे कि यहाँ पे क्या बोला जाता है। यहाँ पे बोला है हमने any positive, positive odd is in the form of, the form of six plus six Q plus one, six Q plus two, sorry six Q plus three and six Q plus five. Hope आपको ये समझ आ गया होगा। यहाँ पे ये लिखना ज़रूरी है, हाँ सॉरी आपको दिखा नहीं होगा, बट अभी हम आपको दिखा देते हैं किस तरीके से हमने यहाँ पे ये सब लिखा है। यहाँ पे हमने R equal one, A equal six Q plus one, यानी आर है हमारी, आर की वैल्यू हमने मान ली वन, पहले हमारी आर की वैल्यू थी ज़ीरो, पर ज़ीरो के बाद आता है वन। आर की वैल्यू अगर हम ज़ीरो पुट करते तो यहाँ पे क्या आता हमारा, से ए आता, A equal six Q plus zero equal यहाँ पे क्या आ जाता, ज़ीरो की वैल्यू सिक्स को ज़ीरो से प्लस करेंगे तो कुछ नहीं, ऐसे कोई डिजिट में ऐड नहीं होगा, एज इट इज़ वो सिक्स ही रहेगा, ठीक है। और आर की वैल्यू वन है तो यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा A equal, A equal six Q plus one odd हो जाएगा। अभी यहाँ पे हमने आर की वैल्यू से सिक्स को प्लस करना है और हमें ये शो करना है कि कौन सी डिजिट ओड है, ये बताना था। और हमने फाइनली यहाँ पे लिख भी दिया है any positive odd in the form of six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five. ये हमने फॉर्म लिख दी है कि इस फॉर्म में ओड नंबर्स आएंगे, इवन नहीं आएंगे। ओके, thanks for watching. आपको समझ आ गया होगा, होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। हमारी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, like share and subscribe also if you are new on my channel. Bye bye.